आवकल समीकट के सीरीज में बहुत ही ज्यादा आसान और बहुत ही ज्यादा मोस्ट इंपार्टेंट कोश्चन में आपको बताने वाला हूँ तो मेरे साथ थोड़ा दो-तीन मिनट बिताओ और देखो मुझे कुछ सीखते हो की नहीं सीखते हो अगर सीखते हो तो डेली सीखा करो नहीं सीखते हो तो डेली मुझे स्किप कर दिया करो अंसब्सक्राइब कर दो ठीक है कोई फायदा महसूस हो तो लगे रहो रुक्षान महसूस हो तो भाई नहीं जगें जाओ जहाँ पर आपको लाब मिले तो मैं देखाता हूँ आपको कैसे आपको हल करना है ब्यापक हल निकालना है डिवाइवाद एक्स इकॉल टू वन प्लस एक्स स्क्वाइर वन प्लस वाई स्क्वाइर इसका आपको क्या करना है आवकल समी करड़ है इसका क्या करना है ब्यापक हल ग्याद करना है तो ब्याप दाइय पच्छ में लेंगके चले जाओ और जीतना भी x वाला फांक्टन उसको दाइय पच्छ में लेके चले जाओ तो चलिए वाई वाले इसको लेके लेकर कराते हैं इधर गुड़े में हैं किति इधर बटते होगा बटे होगा यह डी-वाई उपर है और यह 1 प्लस एकसी स्क्वाइर है डी अक्स नीचे है उधर ले जाओगे तो उपर हो गया समझे वन अपान इतना जरा गवर से देखो वन अपान 1 प्लस एकसी स्क्वाइर डी वाई स्वाइर ये तो 10 इनवर्स वाई का फार्मूला लग राजी अब इधर क्या हो जाएगा अब अभी तो हम समाकलन करने रहे हैं अभी इसका हम समाकलन करेंगे तब फार्मूला लिखेंगे ठीक है ना तो एक काम करते दोनों पच्चों में हम समाकलन का सिम्बल लगा देते हैं बस अब हम फार्मूला लिखेंगे ये किसका फार्मूला है 10 एंवर्स वाई का बराबर ये X का समाकलन 1 का समाकलन X X स्क्वाइर का X कूब पांट 3 plus C बस हो गया बहुत अगर आप करेंगे तो Y बराबर इधर कर देंगे Y बराबर बेलू निकालेंगे तो 10 इतना plus C हो जाएगा ठीक है ना लेकिन इतना करने के जरूवत आपको नहीं ऐसे ही छोड़ दीजी हो गया आपका एंसर बस यार तीन ही लाइन का सवाल था जिसको नहीं आता उसके लिए भारी है जिसको आता उसके लिए हलका है मेरी बीडिये चोटी है, मगर बहुत ही helpful है, जरूरी नहीं कि मैं इतना चोटा ही चोटा सवाल बताता हूँ, मैं जब प्रहनवली में देखता हूँ, कि बाई चोटे सवाल भी आते हैं, तो चोटे सवाल का भी important बताता हूँ, फिर थोड़ा आगे प्रहनवली में बढ़ता ह तो बड़े सवाल भी जाम में आते हैं, तो फिर हम बड़ा भी बताते हैं, तो आप ये मत सोचना है, इस तरह मुझे मत ये वीडियो देख करना, ये तो केवल दो-दो मिनट का वीडियो है, छोटा-छोटा है, आसान-आसान बताते हैं, रेगुलर मेरे साथ 10 दिन लगो, पत चलेगा कि मैं छोटा, बड़ा और खोटा सब तरह का सवाल बताता हूं, ठीक है, थैंक यू,